जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के ब्रह्मा सीरीज में आज हम पॉलिटी का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक पंचायती राज, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि बीपीएससी, दरोगा एंड अदर कंपटीशन, चाहे जो भी कंपटीशन हो, सभी कंपटीशन में ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ से कम से कम एक क्वेश्चन तो आता ही है। तो ये टॉपिक आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। सबसे पहले जो भी नए स्टूडेंट आया है उनके लिए आप ब्रह्मा सीरीज का प्लान समझिए। पहला वीडियो गाइड वीडियो, जिसमें क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं, जिससे कि आप ये समझ पाएंगे कि आपको क्या पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, ये टॉपिक कितना इम्पोर्टेंट है और किस टॉपिक को छोड़ देना चाहिए। ये हर चीज़ मतलब कम टाइम में बेहतर तैयारी। कहा जाता ना, हार्ड वर्क से बेहतर होता है स्मार्ट वर्क, और स्मार्ट वर्क का सबसे बेहतर तरीका यही है कि आपको पता होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। क्योंकि कंपटीशन में पढ़ने के लिए कम नहीं है, काफ़ी है, लेकिन सबसे पहले ये समझना चाहिए ना कि हम कितना पढ़ सकते, कितना ही पढ़े, ज़्यादा पढ़ने से क्या फ़ायदा। तो ये बात आप समझ गए। इसके बाद सेकेंड वीडियो टेस्ट वीडियो डालते हैं। यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो टॉपिक वाइज आपको टेस्ट देने से ये पता चलेगा कि आपका कौन सा टॉपिक बेहतर है, कौन सा टॉपिक में अभी और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो मतलब आपकी अंदर की कमी, जिसके वजह से आप कहीं ना कहीं एग्जाम फेल कर रहे हैं, तो वो हर कमी को दूर करने का कोशिश ये टेस्ट वीडियो कर रहा है। तो आप टेस्ट वीडियो ज़रूर दीजिए, क्योंकि टेस्ट वीडियो देने से आप में एक आत्मनिर्भर होने की शक्ति पैदा होगा। आप खुद अपने आप को उस काबिल बना पाएंगे जो एक एग्जामिनर होता है। जैसे कि अभी एग्जामिनर में आप एग्जाम देने जाते हैं तो अक्सर आपके साथ यही होता होगा कि आप एग्जाम देने गए, आपको क्वेश्चन भी आ रहा लेकिन पेशेंस नहीं है, ओ थोड़ा पड़े थोड़ा गड़बड़ हो गया, क्वेश्चन गलत मारा गया और एग्जाम कहीं ना कहीं आप फेल हो रहे हैं एग्जाम में। तो ये सब हर छोटी छोटी गलती, छोटी छोटी कमी, ये सभी कमी को दूर करेगा कौन? ये टेस्ट। अभी से टॉपिक वाइज टेस्ट दीजिएगा, जो टॉपिक आपका कमज़ोर है उस टॉपिक में फिर से थोड़ा मेहनत कीजिएगा तो धीरे धीरे मजबूत हो जाएगा। आप समझने लगेंगे कि ये टॉपिक में हम और कितना सुधार कर सकते हैं। तो टेस्ट वीडियो समझ गए और लास्ट में एक्सप्लेनेशन वीडियो डालते हैं। तो एक्सप्लेनेशन वीडियो टॉपिक वाइज जो टेस्ट लेते हैं उसका तो एक्सप्लेन करते ही हैं, साथ में उससे रिलेटेड जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट होते हैं उनका भी उसमें चर्चा करते हैं। तो एवरी डे आपको कितना वीडियो, तीन वीडियो मिल रहा है और ये चार महीना का प्लान है जिसमें ये सैंतालीस दिन तो बीत चुका है, आज अड़तालीसवां डे है, तो ये डे का क्रम दिन प्रतिदिन बीत रहा है और बहुत जल्दी ये एक सौ बीसवां दिन और लास्ट दिन भी पूरा होगा। आप लोग मन लगाकर पढ़ते रहिए और साथ देते रहिए। चलिए देर न करते हुए टॉपिक प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आज देखते हैं पंचायती राज। अब पंचायती राज सीधा नाम से ही समझते हैं, क्योंकि देखिए पंचायती राज, पंचायत का मतलब क्या होता है? ग्रामीण होता है, गांव। गांव की शासन व्यवस्था कैसी होना चाहिए। पंचायती राज आया क्यों? ये आज का दिन नहीं है, ये जब वैदिक सभ्यता ही प्रारंभ हुआ तब से ही पंचायती राज, मतलब कोई भी समस्या हुआ तो उसको अपने पंच पंच लोग ही मिलके, मतलब गांव समाज के जो बड़े बुजुर्ग थे, विशिष्ट लोग थे, वही क्या करते थे, इसका फैसला कर देते थे। लेकिन जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो आज़ाद होने के बाद संविधान को क्या, संविधान में क्या किया, पंचायती राज को जोड़ा गया। तो कौन से, यहाँ से क्वेश्चन देखिए कहाँ कहाँ से पूछ लेता है, कौन से समिति समिति के सिफारिश पर पंचायती राज व्यवस्था को लाया गया, संविधान के कौन से अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है, इसके बाद संविधान के कौन से संविधान संशोधन में इसको जोड़ा गया। तो ये एक क्रम है और यही से क्वेश्चन पूछ रहा है। और आप यदि BPSC का एग्जाम आप दे रहे हैं रेगुलर तो आपको तो पता होगा, यदि नहीं आप फर्स्ट बार जुड़े हैं तो आप क्वेश्चन बैंक में देख सकते हैं, छियासठवीं, पैंसठवीं, चौंसठवीं, तिरसठवीं, एक क्रम में, समझ रहे हैं ना, एक क्रम वे में क्या क्या है पूछा हुआ। कि किसी किसी वर्ष दो तीन क्वेश्चन पूछ लेता है, किसी वर्ष दो क्वेश्चन, किसी वर्ष एक वर्ष एक क्वेश्चन तो फिक्स पूछता है। तो आप समझ रहे हैं कि ये टॉपिक कितना महत्वपूर्ण है और इस टॉपिक में यही रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। कौन से कमिटी, तो अशोक मेहता कमेटी के द्वारा सिफारिश किया गया था, याद है ना आपको। इसके बाद कौन से संविधान संशोधन संशोधन के द्वारा इसे जोड़ा गया, ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये बता देते हैं राज्य को कौन से अनुच्छेद में राज्य को ये अधिक, राज्य को ये कहा गया है कि आप पंचायती राज व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया, तो अनुच्छेद 40 हम पीछे बताए थे। अनुच्छेद 40 जो है ना, राज्य को, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में ये आदेश देता है कि आप पंचायती राज व्यवस्था को भी सुचारू रूप से चलाएं। तो समझ गए, मतलब यहीं से इर्द गिर्द में बैकग्राउंड में घुमा के पूछता है। इसमें भी एक टॉपिक है नगर नियोजन। नगर नियोजन में भी काफ़ी क्वेश्चन पूछता है। नगर परिषद का गठन कैसे किया गया, इसकी नगर नियोजन का पहली बार इसका प्रारंभ कब से हुआ, इस किस किस समिति के सिफारिश पर इस इसका विस्तार हुआ, कौन से संविधान संशोधन के द्वारा, मतलब ये एक क्रम, ये पूछने का तरीका है, ये आप तरीका को समझिए। जब तक आप ये तरीका नहीं समझेंगे एग्जाम फेस नहीं कर सकते। क्योंकि देखिए सबसे पहली बात है कि एग्जामिनर क्या पूछ रहा है, वो क्या पूछना चाहता है और आने वाले टाइम में क्या पूछेगा, ये आपको पता होना चाहिए। और ये कैसे पता होगा, जब क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का एनालिसिस करेंगे।
यदि आप नहीं कर पा रहे तो मेरा गाइड वीडियो देखिए। गाइड वीडियो में हम यही चीज़ करके आपको बताते हैं। थोड़ा नया लग रहा होगा आपको भी, थोड़ा यूनिक लग रहा है कि क्या बता रहा है, नहीं बता रहा है, कुछ तो पढ़ाता नहीं है। देखो ये हम प्रॉपर आपको पढ़ाने के लिए, यदि आपको पढ़ना है तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए। एक्सप्लेनेशन वीडियो में पूरा टॉपिक वाइज एक्सप्लेन करके बताते हैं कि संविधान के ये इस अनुच्छेद में या इस भाग में इसका वर्णन किया गया है, संविधान के इस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है, इस अनुच्छेद के अनुसार उसको विशेषा विशेष अधिकार दिया गया। मतलब ये जितना भी चीज़ होता है उसका बैकग्राउंड में वो सब एक्सप्लेनेशन वीडियो में एक्सप्लेन करके बताएंगे। ये वीडियो आपको प्रॉपर गाइड, मतलब आपको गाइड कर रहे हैं, आपको समझा रहे हैं कि आपको ये ये पढ़ना है और आपको भी समझना चाहिए। देखिए तो मेहनत जब क्या कहता है इंसान को, आग जब दिल में लगता है ना, तब दर्द भी उसी उसी को पता चलता है। चोट यदि हमको लगेगा तो दर्द हम ही को होता, दूसरे को दर्द नहीं होगा। यदि भूख आपको है, रिजल्ट आपको चाहिए, तो ये दर्द आपके अंदर होना चाहिए, सपना आपकी होना चाहिए। यदि आप सपना देखें और जब तक ये सपना आपका नहीं होगा तब तक आप सही से नहीं पढ़ पाएंगे। देखिए लुसेंट, क्रॉन, एसपीडी वगैरह वगैरह सब पढ़ता है, क्या आप नहीं पढ़ते थे? आप एक बार दिल से याद रखिए, क्या आप पाँच साल से क्या कर रहे हैं? पढ़ ही तो रहे हैं ना। जब आप पढ़ रहे हैं फिर रिजल्ट काहे नहीं हो रहा है? क्योंकि आप पढ़ रहे हैं, पढ़ तो भाई सब रहा है, लेकिन रिजल्ट उसी का हो रहा है जो एक प्लानिंग, प्री प्लानिंग करके जो एग्ज़ाम उसको देना है वो एग्ज़ाम का प्री प्लानिंग करता है, वो प्रॉपर एग्ज़ाम का तैयारी करके देता है, जिससे कि उसका वो एग्ज़ाम निकलता है। आज सबसे बड़ा तो दुखद बात ये है कि कोई पढ़ रहा है और कहता है तो एग्ज़ाम निकाल देंगे सबका, जो एग्ज़ाम देंगे सब एग्ज़ाम ये वो वो सब इधर उधर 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 इतना एग्ज़ाम देता है, पता चलता है कुछ भी एग्ज़ाम नहीं, खुद कुछ दिन एक साल दो साल चार साल के बाद डिमोटिवेट हो जाता है और कहता है कि साला हमसे एग्ज़ाम नहीं निकल रहा है। कैसे भाई निकलेगा? सबका कुछ ना कुछ अपना एक सिलेबस होता है। जिस दिन आप ये सिलेबस को समझ गए, जिस दिन उसके पोटेंशियल को समझ गए, जिस दिन उसके पावर को समझ गए कि आखिर वो क्या पूछ रहा है, उस दिन से आपका वो एग्ज़ाम निकलना शुरू हो जाएगा। और वो कब होगा? जब आप सही से सिलेबस और क्वेश्चन बैंक का पूरा एनालिसिस करेंगे। और यही काम आपको हम इस वीडियो में करके देते हैं। तो I hope आप समझ गए कि हम आपको क्या समझाना चाहते हैं। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।